आप देख रहे हैं BHPC News नमस्कार स्वागत है आपका मेरा नाम है विपिन वेबाग उत्तर प्रदेश के इटावा से बीजेपी सांसद राम संकर कठेरिया एक मामले में आगरा कोट में तो शिपाए गए है एमपी अमेले कोट ने कठेरिया को धारा 147 और 323 के तहस्त दो सी गरार दिया है बीजेपी सांसद पर साकित मॉल में टोरेंट कमपनी के आफिस में हंगामा कर तोड़ फोड का अरोप है सोले नंबर 2011 को वारदात हुई थी इस मामले में कोट ने दो साल की सजा सुनाई है साथी पचाहियार रुपेगा जुरवान लगा है ऐसे में राम संकर कठेरिया की सांसद सदस्ता समाप हो सकती है बता दें कि टोरेंट पावर लिम्टेट अगरा की साकित मावल इस्तित कारयले में मैनेजर भावेस रसिक लाल शहा बिजली चोरी से समन्मनित मामले की सुनवाई और निस्तान तरण कर रहे थी इसी दोरान इस थानी असांसद राम संकर का ठेरिया के साथ आए 10-15 समर्थकों ने भावेस में रसिक लाल सहा के कारयले में घुच गए और उसके सार मार पिट सुन कर दी इसमें उन्हें खाफी चोटे आई थी इसके बाद टोरेंट पावर के सुरक्षा निरिक शक्स समेधी लाल ने हरी परवत थाने में तहरीर दी तहरीर के आदार बर सांसद राम संकर का ठेरियार उनके समर्थकों के खिलाब मुकदमा दर्ज हुआ इसी मामले में थाना हरी परवत पुलिस ने सांसद राम संकर का ठेरिया के खिलाफी आरूप पत्र कोट में प्रेशित किया था मामले में गवाई और बहस की प्रिकरिया पूरी होने पर सनिवार को फैसला सुनाया गया वहीं सजा मिलने बर बीजेपी सांसद राम संकर कठेरिया ने अपनी प्रति किरिया देते हुए कहा है कि मैं मान्य कोट के पैसले का सम्मान करता हूँ स्विकार करता हूँ अपने अधिकार का प्रियोग करते हुए आगे अपील करूँगा राम संकर कटेरिया आगरा सेवी सांसद रह चुके हैं वरतवान में वे राष्टी अन्सूचित जाती आयोग के अध्यक्ष हैं अभी के लिए सिर्फ इतना है नमस्कार